आपा इंडिया ते पाकिस्तानों आपा एमी बनाम किता हुए है एजन जो श्री लंका मलेशिया चे बैठे ने वी चीज का रहे ने मिलेकोल काफी ओते दे लोग का दी कॉल आंदी है कि आज आपा लैंड किता है ते आज अनु एजन दी कॉल आगी है भी तोड़ा युनिवर पे आपने बहुत सारी वहां पे एजन्स और बंदे ऐसे बैठे हैं जो आपको कैनेडा भेजने के लिए तैयार है तो क्या इंडियन गवर्रेमेंट वहां पे किसी भी प्रकार का चेक कर रही है कि दाट परसेंट हुए सेंडिंग दप स्टुडेंट आउटसाइड दा आप बहुत बड़ी गरंती चे स्टूडेंट इस दाखल होए ते पर इस चीज जड़ी है संकता है काफी सालांबाद होना दे सामने आया जदो जो जो दावा की ता गैर बोर्ट दे विच्ट के सेंकडियां दी गरंती चे स्टूडेंट ने जड़े इस क्राइस विच फसी करना बड़ी मश्कल है पर इस वेले होए स्टूडेंट्स इस दी लपेट चा सकते ने जा जड़े नवी स्टूडेंट सा है ने की की कर सकतेने क्योंके जड़े ही इस तरह हνदे आज एजएंट ने इस तरह हैं इससरा हुष कर देने उना ने असा थैक जान स्टे इस चीज बस सक देने दे बारे इसी इंगाल बात करांगे ते सादे नाल दो गैस्ट में इस विले नरेश जी पड़े लम्मे टाइम तों बड़े एक्सपीरियंस इमिग्रेशन कंसल्टेंट ने रिची इमिग्रेशन तों सादे नाल ने रेशी बुलो एवरीमें जी गुद मानिंग ते इना दिनाली वैभव सासरेगाल जी सारे नू ते नरेश जी मैं तो अड़ितों शुरू करता है ये बताएं हमें के जो अभी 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 जिनकी अडिमिशन हो रही है वहां जी वो क्या करें क्योंकि इनको तो चार साल बद पता चला लेकि आप में ये बात मुदा हम लोग पड़ी रहे हैं रोज देखी रहे हैं कि 700 सुदिंस को डिपोर्ट किया जा रहे हैं बट इस अड़ी दर्या नंबर इस 700 और डू वी हाफ मोर दन 700 पीपल जिनका अभी तक न्यूज में कुछ नाम ही नहीं आया है न्यू सुदिंस जो अभी वहां पे बैठे हैं ब इतने लाखों रुपय दे रहे हो अपने सपना पूड़ा करने के लिए क्या अपने चैक किया कि आपका जो एज़ंट है वहां पर क्या वह एजब्स कर रहे हैं कर रहे है अपने पास पैसे मंगा रहा है और फिर अपने आईडी से वहाँ भीज रहा और आपी कि यू रहा है वह आप जड़ाँ कर रहे है यो कि अगर वो बंदा जयन्यून बंदा है तो वह आप अपने अलग चेनल से आपके पैसे पँच आए का नहीं पेली बात तो और कि आपने कॉलेज के साथ में किसी भी प्रेकार का कम्यूनिकेशन डिरेक्ली किया तू चेक वेडरी ऑफ़ लेटर जो आपको मिला है वो अथेंटिक ऑफ़ लेटर है या वो फेक ऑफ़ लेटर है वाइड यू टेक देप अन वेरी प्राइमरी लेवल रादे दिन आफ्टर थ्री यहर्स फोर यहर्स की इन्वेस्टमेंट आपका टाइम आपकी पैसे सब लग जाने के बाद आपको जटका मिले वाइड यू गाइस चेक इट आप राइट ऑन डे वन कि आपके इन्वेस्टमेंट कहां जा रही है किया पाइजना की चाहिए रहा है और भी यह उन्फिजए नहीं रएएद जगोना दोना बहुते रड़ फ्लैग्स ने पहली कल सपेशली पंजाब दे विच ते ओवराल इंडिया दे जड़े एजेंट्स तानु एक एंदेने भी तुसी फीस सानु दे दो आप अपने अकाउंट तो पे जांगे कॉलेज नो सब तो वड़ा रड़ फ्लैग हो है क्योंकि जो आपके आपके अप्लाइट अप्लाइए करी दिया ना तुसी कहने ना कि यह अकाउंट चाहिए क्योंकि जो भी वदिया कंसल्टेंट होगा या विच इस बिग कंपनी जैनुन कंपनी और नहीं भूलोगी कि तुसी अग्गे पैसे पाओ तुसी तुसी तौनु पता हिए क आजकर इंडिया विच वी था टेक्स इंपलिकेशन होगी बोट कॉमन प्रैक्टिस हो थे कि उनतों पाद सारे पैसे वीजा लगनतोबाद जित्वे बंदे दा करीव 16 लाख लाग दे और पच्छी लाख दे ओ लिकिन सारे पैसे वीजा लगनतोबाला वांगिदा तो तु इन्हें तो कॉलेच तो अमाउंट भी नहीं रिसीव होंदी आफट वीजा तो जेड़ा एजन तो एक एंदा पर है कि तुसी मेरे अकाउंट चे पैसे पेज़ो वह सब तो वह डरेड फ्लैग है तो अनू कदी भी नहीं करना जाहिए तिन आले आज कल इंडिया देविच वह होगी के सत लग तो बात अनू टेक्स पंद है तुसी सब तो पहला एजन नू पेजन वेले टेक्स पे कर रहे हूं और तो बात एजन अग्गे पैसे पेज़े हो फिर तो आनू फीस चार्ज कारते हो दे रही ज़ए ज़द उसी जी आइसी वरगी अपने ही अकाउंट तो प्लीज मेक्शूर करो कि तुसी कॉलेश वी अपने ही अकाउंट तो करो इस अब तो वड़ा एजन्ट वैसे कॉलेश दे ऑथराइस्ट एजन्ट ने होते सर कंप्लीटली बोला दे नॉट ऑथराइस्ट ठीक है जी हुंदा की है दे वाया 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 केसनाल टच्चे हु दिखा लाए उन उही ऑफर लेटर्स थे नाम बदल बदल के नवे बच्चे नों दे जान देने स्टड़ी वामिट्स लाई जान देने अच्छा सो पराने डॉकिमेंट्स थे जिदा पंजासो बच्चे लिस्ट आगी पंजासो ऑफर लेटर्स जुड़ी है अना को ले बस जो गवर्मेंट के रूल्स हैं दैसे CIC के रूल्स हैं वो कहते है कि अगर अगर आप जानते हो कि यह बंदा ऑथराइज है तो आप हमारी वेबसाइट पे आए और चेक करें CIC के वेबसाइट पे आओ उनका लाइसनस नंबर दालो उनका फर्स नेम लास नेम उनकी अडरेस वगर दालो आप आराम से चेक कर सकते हो कि बंदा ऑथराइज है या बंदा फेक है तो उनका नाम वहाँ पे आएगा ही नहीं तो आपको यह पहला स्टेप यहीं पे क्लियर हो रहा है कि आप जिसके दात में डील कर रहे हैं आप जिसके पास अपने लाखों रुपए डाल रहे हैं क्या वो बंदा ऑथराइज है या नहीं है कि बंदा फेक है या आप यहां का यहीं पे चेक कर सकते हैं उनका नाम कहीं भी नहीं है उनका नाम नहीं है सिर्फ वो तो या बच्चा आप, जेडे एजेंस फेक आफ़ लेटर बनाने नहीं है, जेडे नहीं भी बनाने फेक आफ़ लेटर, वह एजेंस, they are not authorized, वह की करते ने, बच्चे दी इमेल आईडी लेके, बच्चे दी जीसी अकाउंट बनाके, उतो फाइल पान देने, तो इम्मेग्रेशन इम्मेग्रेशन लेटर बच्चे दी जीजी की नवी बनानाना देने, एक जीजी की तो इक को फाइल जान दी ए, इम्मेग्रेशन लागदा है, बच्चे दी बच्चे दी ट्रीबूनल कोड देने, उतो जो जज जज ने सिदा क्या भी फाइल तो सिआ पाई है, there is no agent, we don't know इंडिया दिविच कोई रिटेनर साइन नहीं हुंदा कोई फीरिसी नहीं रिती जांदी रिपोर्ट्स पिछे जयां या सी के कॉलेज़ ने जड़ा एडमिशन दा सिस्टम में होना और डारेक्ट करन दी बजाए थू जड़े कुछ चैनल जे रोने थू कर रहे है नरेश जी और आर्ची वालों को ही दे रहे हैं या अध्राइज एजन को दे रहे हैं जिनको आप आराम से चेक कर सकते हैं आप हरे क्यों नहीं कर सकते हैं अगर सब को अध्राइजेशन दी गई है तो फिर तो लाइक इडिकम्स लाइक अफिश मार्टे बंदा है उठके जड़े जो एसल चना बच्चें दी सुहूलत लई बनाएगा इसी कि बच्चे ना तो आफ़ाइडर्स लेके आफाइल आलन कुई कुछ बच्चे हुंदे हैं जड़े मैट्रो सीडिस दे हुंदे ने ते एजन्स ने वी उत्थे पाढ़नेशिप करके कई उत्थो वी आफ़ाइड हां जी पैकेज दील बेच रहे ते पर हुड़े जड़े जड़े ने बचना होवे इस तो ओ फिर अपना ओफर लेटर बारे की कॉलेजनाल डिरेक्टली कम्मिनिकेट करे हां जी देखो जी पहले गालता जैद आपा किसी कॉलेज दे विच बच्चे दी ऑफर अपाई दिय इस विचेज दो तो तिन मेजर ईमेल्स उदियाने कई है एक डिरेक्ट बंदे दी वी होंदी है जनें ऑफर लेटर एशू किती है जेकर तो अवर्ड इकोल अफर लेटर आगी है नो मेंटर तुसी के देनाल काम करे हों ऑफर लेटर लेकर उन्हनने ओमेल करो ते पुछो Was this offer letter issued by you? जेकर तनु रिप्लाइ पॉजिटिव वांद है, that means कि offer letter real है, otherwise नहीं है. नरेश जी, प्राबलम यह है कि यह आपने बताया कि वो authorized agent नहीं है. बिल्कुल जी. तो जो IRCC के licensed advisor हैं, वो तो Canada में हैं. बिल्कुल आप वहां पर क्या करें? बिल्कुल सही कहाँ आपने, आप उन जो licensed immigration consultant है, जो हम लोग यहाँ पे Canada में जैसे बैठे हैं, आप हमारे को यहाँ पे directly contact कर सकते हैं, क्योंकि काफी channels हैं, आजकल तो पूरी दुनिया यह दैसे छोटी हो गई है, Facebook आ गया, Instagram, WhatsApp पे सारी बाते होती है, इतना बड़ा यह स्टूडेंट वीजा प्रोग्राम तिला रहे हैं, तो इनके पास क्या mechanism है, अगर उन जो यह जैंट हैं उन पे डिपेंड ना करें, अगर उन्होंने उन से बच के independently करना हो, तो वो कैसे करें? देखिए अगर independently आप करना चाहते हो, तो अपने खुद की GIC के अगर यूस करके, अगर आप करते हो, तो वेल इन गुड काफ की उसके लिए उसमें आपको अपनी नॉलेज की जरुवत हैं, वाकि सारा कुछ तो ऑनलाइन अवेलेबल है ही है, अगर नहीं आपको कोई सही बंदा समझ में आ रहा है, तो यू कि डिरेक्ली अप्रोच एनी इमिग्रेशन कंसल्टेंट ओवर हीर इन कैनिड़ा, अगर आपके हिसाफ से एक वैलिड और सही सिस्टम क्या होना चाहिए, क्योंकि इतना बड़ा प्रोग्राम है, जिसमें हजारों लाखों की गिंती में स्टूडेंट्स आ रहे हैं, तो कनेडियन कॉलेज़ का या इवन गवर्मेंट अफ कैनिड़ा इतने लोगों को वीज़ा दे रही है, इतने लोगी हां आ रहे हैं, तो उना दे कोई सिस्टम नहीं है बबबब जी, देखो जी सिस्टम ता सब तो पहले का लगा इतने चेक हो गया कि जाद उना दे स्टेडी परमिट्स लगे ने, क्योंकि एस पर इमिग्रेशन स्टेडी परमिट्स जो बतना एप्रूफ कर रहे है वीज़ा ओफिसर, तो आइगेस उना ने प्रोसेस नू काफी हद तक इजी बनाया हुए है कि बच्चे आप भी फाइल ला सकते ने, बट दे आ नोट कॉन्फिरेंट, दाइज वाइव तो टेक हेल्प फ्रम अधर सूर्से ने तो उना ने ओफ़ल एट लैना कॉलिज तो या फिस सड़ी परमिटा फाइल करना उना ने सारी प्रोसेस ओनलाइन मेंशिन किती हुए है पूरा तर पूरा सिस्टम ही बड़े जीव तरीके नोट चल रहा है, बिल्कुर, सर जी इस पर मैं एक चीज आट करना चाहूंगा, कि अगर आपने देखा, यह जो 700 स्टूडिंस की भी आपने जी स्टोरी देखा, उसमें आपने यह देखा होगा, कि जब यह बच्चे लो जन्यून और नॉट, यह एक मैटर अफ ट्रस्ट है, कि वो अपनी गवर्मेंट यह ट्रस्ट कर रही है, कि ओके जो यह बच्चा ओफ लेटर लेके आ रहा है, वो एक जन्यून ओफ लेटर लेकर आ रहा है, ठीक है, जिसको अफकोस हम लोग ब्रेक करते जा रहे हैं, यहां हम लोग उसका मिस्यूस कर रहे है, जो एजिंस वह पर बैटे हैं, यहां मिस्यूसिंग देश्ट अपनी पता नहीं है, क्योंकि अगर वो तीन साल, चार साल के बाद यह पता कर सकते हैं, तो वो पहले दिन पे भी बता कर सकते हैं, लेकिन क्या खाली, शुड वी ब्लेम दे आज हम लोग एक दो रुपए के भी चीज लेने जाते हैं, तो हम देखते हैं कि चीज सही है या गलत है, तो जब आप 20-20 लाग रुपए लगा रहे हो, तो आप वो नहीं चेक करना चाहते हो, क्या आप अपना 20 लाग रुपए किसको दे रहे हो, क्या वो सही चानल में जा और इसका यहां पर कोई कनेक्शन नहीं है, किसी के चाचे, किसी के मासियां, किसी के ताहियां, सब इदर कोई नो कोई बैठा है, वाइ डोन दे कम्यूनिकेट विद दोस पीपल और से के भई मेरा बच्चा यहां पर आ रहे है, और यह इमिग्रेशन कंटल संसे मेरी बात है, क्या यह बंदा यहां पर ओफिस कोल कर बैठा है, क्या यह बंदा लाइसन्स है या नहीं है, वाइ डोन दे डू टू स्टेप वरिफेकेशन, इट बेकम्स लॉट इजियर, जैनिर्टी पता चल जाती है, और उसके बाद ही आप अपने आलाकों तालो, इसके बाद है, नाली, मैंना इसी चीज़ देखो, जैड करना चाहूना, कि जिदा आप पा तुसी पहले गाल केती है, यह सिस्टप क्यों नहीं बिल्कुल सही चल दा पया, देखो, इंडिया तो, पाकिस्तान तो, हर तरफ, हजारों लखा, थौजंस और स्टूरेंट्स अर अप्लाइं फ आप पहले लिए थिस अनदर रेड फलाइग जो लोकान हो देखना चाहे थे, जरकि कॉलेज स्कुल, जी गॉर्मेंट को लिना वटा सिस्टम नहीं है, ज्योग गॉव्मेंट आप केनेडा, देना अबल टू चेक दी ऑफ़ अफ़ए जनुनेटी जात उना को स्टेडी पा नहीं है, but just with an idea about जनी कॉल्स मेल एनना ते जनी कॉल्स आपस चे सारे डिसकस का देने, the number is in thousands. दरेश जी जो इस वक्त हैं, जी, उनको भी हो सकता है, कहीं को दो साल बाद पता चले, बिल्कुल, बिल्कुल हो सकता है, कॉलिज से चेक करें, सबसे पहले, क्योंकि एक और चीज है, कि जैसे अभी रड फ्लाग की अगर बाते हो रही है, तो कई बार ये एजिंट्स क्या करते है, कि जो बच्चा यहाँ पर आ जाता है, से फर एक्जांपल उसने कॉलेज ए में अडमिशन दिला ही है, वो यहाँ आने के बाद बच्चे का कॉलेज चेंज करवा देते हैं, तो यह इस इनदर रड फ्लाग, वो उसको कहेगा कि बच्चे नहीं सिटी कॉलेज में ना जाके तुम यहाँ पर प्राइविट कॉलेज में अडमिशन ले लो, प्राइविट कॉलेज, बच्चे ने अडमिशन मांगिया है किसी एक अच्छे कम्यूनिटी कॉलेज में, वो वहाँ से सपने देख कर रहा है कि मैं आज इस कम्यूनिटी कॉलेज में पढ़ाई लिखाई कर रहा हूं, यहाँ पर आते ही उसको कह दिया कि भाई यह तेरा यह कॉलेज में सीट्स फुल है, तुम वहाँ से वहाँ चले जाओ, एट लिस्ट गो एन अप्रोच यह कम्यूनिटी कॉलेज और फाइंड आउट कि क्या मेरे को उस कॉलेज में जेनूनिटी अडमिशन मिली थी, अगर हाँ, तो भी वह उसको बूलो, कि भाई वाई शुड आई गो फाइवेट कॉलेज, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज आपको पोस्ट ग्राइज़ेशन डिप्लोमा नहीं दिलाते, आपके पैसे कई जगा पे वेस्ट हो जाते हैं, परो करने आने, अलमा ये कर निकाल रखा है हमने, तो फिर एक तो ये तो ये तो ये एक और ही आप नया एक बिजनस सामने दिखाई देंगे, मैं सान में ये भी उताना, मैं ये भी दसने चानना सारे लोग का नूँ की, आपा इंडिया ते पाकिस्तान हो आपा ये बंदान किता हुए है एजन जो श्री लंका मलेशिया चे बैठे ने वी चीज का रहे ने मिलेकोल काफी ओते दे लोग का दी कॉल आंदी है कि आज आपा लैंड किता है आज अनू एजन दी कॉल आगी है भी तोड़ा यूनिवर मैं ये खरीद के किता हूं अपना दूसरा रस्ता चोन लें देरें अब एवी ते एक चीज चल रही है देखो जी देखो मैं एक गौर्मेंट दी पॉलिसी नहीं देखो कि कोई बंदा इत्या के वर्क परमिंट ले साकता है बट किते हैं किते हैं कि मैं समय था हैं कि एना ए इन में गलत ना समझो बट जड़े स्चुरेंट थे आरे ने जो सटी चड़के किसी एजेंट दी चांसे चाहा के लमाइ लें देने राइट इंग ओधे गौर्मेंट नो थोड़ी नकेल कसन दी लोड़ है औना पुछन दी लोड़ है वह तुसी चुरेंट आय सी के तुसी शो किता है कि तुसी पढ़ना है थे आके ते हुन तुसी एलमाइ क्यों लह रहे हूं I guess that is something जे इद्धा दी चीज रुक जोगी ते कितना किते साथी एकनौमी नू साथी सोसाइटी नू कम्यूटी नू सुदार होगा तुसी सोचके देखो कि जड़े कच्छी उमर चे थे ट्रककर्स बने होए ने सारा कुछ अगें मैं किसी भी चीज नू माड़ा नी बो रहा है लोग फूड रेस्टरांट चे भी काम का रहे ने लोग की आफिस चे भी काम का रहे ने पर तुसी एचीज देखो कि जेकर तुनू कि इसने कोई चीज सुजेस्स किती है at least तिन चा को लगी ताट एजेटिए कि स्टा कॉलेज पर गया तुसी अलमाय लाए लाए लो यह भी बड़ा टेंड था उन्हों कैने तुसी अलमाय लाए लो कॉलेज दी पैसे नहीं थोड़े जी उपडर ही यह दूजे चल जो जो जेकर तुसी कुरेंटली स्टूट लें ये रेड बिल्कुल बिल्कुल देखो जी डिलाए कॉलेज़े एक वेबसाइट है जो गॉर्मेंट ने बनाई है उते जेड़े वी स्टेडी एडुकेशनल इंस्टिटूशन्स ने सारे नो डिलाए होना जरूरी है पर डिलाए नाल जित्थे PGWP दे था ले यास लिखिया ने और पब्लिक कॉलेज़े PGWP दे ने ने पर जित्थे यास नहीं लिखिया और प्राइवेट कॉलेज़े ने ते को जी संधा तुसी स्टेडी पामिट भी प्राइवेट कॉलेज़े लेकि आ सकते ते तो कितने कितने में लगता है कि एक गौर्मेंट ते कुछ सिस्टम नहीं जो नहीं काफी बनाते बट डैड नीज रिफॉर्म आफटर सो में यर्स ताहीं करके काफी लोग भी यह दे विक्टिम हो रहे ने असल बात तो यह है कि यह सिस्टम सभी के लिए फिर कैसे हो और इसकी इंटेगरिटी और जो लोग आएं उनको भी थोड़ा यह महसूस हो कि हमने कुछ एचीव किया लाइफ में हमने कोई फ्रॉड सिस्टम के थ्रू नहीं आए बिलकल आपकी यह जो बात है यह सही है कि जैसे अभी वैभब ने भी कहा कि देर इस देफिनेटी यह रिक्वायमें और नीड की जो सिस्टम है इसको थोड़ा अभी चेंज करना ही चाहिए यह कि सिस्टम चेंज होगा न्यू पॉलिस आएंगी बिकास के दारिक में काफी म इस देफिनेटी को बिलॉंग करते हैं इसके लिए हम रोज मरह यह बाते सुनते हैं लेकिन अपार्ट फ्रम इंडिया पाकिस्टन यह जो कान नहीं आ रहे हैं विया गटिंस वाल ओर देफिनेटी ज़ेटी आपने श्री लंका बुल दिया पाकिस्टन इंडिया चाहिन बो यूके यूरप से भी बहुत सारे बच्चे यहां पर आ रहे हैं पढ़ने के लिए बट थोड़ा सिस्टम चेंज होना बहुत जरूरी है सिस्टम चेंज होगा थोड़ा सिंप्लिफाइ होगा तो हमारी बात हुई थी इमिग्रेशन मनेस्टर से हाजी वो कह रहे थे कि जो स करना चाहूंना देखो एजन्स थे नकेल कसना बहुत इंपॉर्टन है पड़ो नकेल कीमे का सकते ने आइगास दी ओली थिंग दी कनेजिन गोवर्मेंट कैन दू एजुकेट पीपल और नहीं समयना चाहिए कि चाहे इंडिया या पाकिस्तान तो बहुत जादा बच्चे आरे ने ओथे किसे तरिके दी अड़र्टीजमेंट करन या ओथे वी किसे तरिके दी इनिशेटिव चलान क्यूंकि देखो एजन्ट ना हून और आपा नहीं फड़ सकते क्यूंकि देखो जड़े एजन्स ने बच्चे दी इमेल आईडी तो जीसी अकाउंट बनाए ने त हो गोर्मेंट ऑफ कैनेडा बलो जायना बलो अथोराइज लोग हो विल्कुल इना ते ली सिस्टम दी इंटेग्रिटी नो बिचा के रखन वास्ते जरूरी है हम यहां पर यह कह सकते हैं कि इस अ पार्टनिशब बेट्वें टू कंट्रीज यह बहुत अपर लेविल पे मल सब्सक्राइब के लिए कि स्टुदें स्टुदें सब्सक्राइब कंट्रीज चाहिए तो इसी तरीके से गवर्मेंट तो गवर्मेंट यह एक और होना चाहिए कि ऐसे फॉर एग्सांपल अगर हम अपने इंडिया को ही ले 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 तो आप यू टेक एनी सिटी आप पंजा स्टुदेंट आउट साइड दा कंट्री क्या वह बंदा जैनून है या नहीं है कि आपके बैंकों से आपके सब पैसे निकल जाते हैं बट यह प्रकार का फ्रॉड है बिल्कुल जो आप बात कह रहे हैं कि गवर्मेंट ऑफ कनाडा को जन कंट्री से वह स्टुदेंट ले आपके काम करना चाहिए नाले एक चीज़ में होड़ चीज़ देखिए कि आज कल चड़ी पॉमिट्स दे नालवी इंटर्व्यू आरे ने इंटर्व्यू दे विच बच्चे नों पुच्छा जा रहे है कि तुसी फाइल कितो लवाई है या फाइल दे विच की मेंशिंड आज बच्चे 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 नों नहीं पता हुंदा है एक बहुत बड़ बड़ जड़े स्टूडेंट्स ने विक्टम बंगे मैं तो यह एडवाईज दूगा कि आज भी जो बच्चे यहां पर पढ़ रहे हैं प्लिस्ट लोग आप दो साल के बाद पता चले कि उनके अफ़ लेटर नकल थे या मेबी आफ टू बी ऑलसॉ डिपोटेथ आप अपने कॉलेज इस से बात करें किसी भी एजिन के पास जानी की ड़ुष नहीं और उड बात करें आप अपने कॉलेज जाहां बात करें जो भ अलगे रहा गजेश मिश्रा इक नहीं है। बहुत बजेश मिश्रा हॉन गए। का लेजड़ी हो चुप हो एन थे उन्हों टुप हो आप टू और गट करने कर दो गॉञ। बहुत बहुत शुक्रिया